टीम इंडिया ने नियूजेल लैंड के इखलाव T20 सीरीज का दूसरा मैच साथ विकेट से जीत लिया दूसरे मैच में भारत के लिए जहां के अल राहूल नाबाद 57 रनों की पारी खेली तो वहीं श्रेयस अईयर ने भी 44 रनों का योगदान दिया श्रेयस ने सीरीज के पहले मैच में भी नाबाद 58 रनों की पारी खेली थी और उनकी शांदार बलेबाजी ने भारतिय टीम के लिए चौते नमबर पर बैटिंग की लंबे समय से चली आरी समय से और खत्म कर दिया मैच के बाद श्रेयस ने माना की कप्तान कहुली से उन्होंने मैच खत्म करने की कला सीखी सीरीज के पहले मैच के श्रेयस को सर्वश्रेश खिलाडी का पुरस्कार मिला था रविवार को दूसरे टीट्वेंटी मैच में जीत के बाद उन्होंने कहा विराट कोली चबले बाजी के लिए जाते हैं तो वो जिस तरीके से अपनी पारी की योजना बनाते हैं तो बिलकुल सही उधारण है मैंने नीजी तोर पर उनसे काफी कुछ सीखा है तो जिस तरह से खेलते हैं और मैच को खत्म करने की कोशिश करते हैं उनका ये पहलू सर्विश रेश नहीं है अयर ने कहा मैं रोहिट शर्मा से भी सीख लेता हूँ जब भी उन्हें मौका दिया जाता है वे इसका अच्छा इस्तमाल करते हैं तीम के ये सभी बैतरी इन ख्लाडी हम जैसे योगां कि सच मुछ उधारण पेश करते हैं पहली बार है जब भारत में न्यूजिलैंड के खलाफ लगतार दू टीट्वेंडी मैचेज लीते हैं अयर ने कहा इन सीनियर प्लेयर से काफी कुछ सीखा जा सकता और जब भी मौका मिलता है तुम ऐसा करने की कोशिश करता हूँ मुझे लगता है कि मुझे नाबाद रहना पड़ेगा और उन्हें कहा इस सोच से मुझे क्रीज पर गेंबास से ने बटने मुदद मिलती है और जब समय आता है तो वह उन पर हाभी हो जाता है जब आप लक्षर का पीछा करते हैं तो आप इसी तरह अपनी पारी को आगे बढ़ाते हैं टेक्स्टनान स्पोट्स के लिए